बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 40 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 40 है फ़ाइल प्रोसेसिंग स्ट्रेटजीज़। जिस तरह हमने प्रीवियसली कई किस्म की एपीआईज डिस्कस की हैं फ़ाइल्स को प्रोसेस करने के लिए, आ, इसके अलावा हमने कुछ शुरू में सी के रन टाइम फंक्शंस भी डिस्कस किए थे जिनकी मदद से हम फाइल्स को प्रोसेस कर सकते हैं। तो हमें जब भी एक प्रोग्राम लिख रहे हैं जो कि फ़ाइल प्रोसेसिंग कर रहा है, तो वहाँ पे हमें ये चूज़ करने की ज़रूरत है कि हमने या तो उस रन टाइम लाइब्रेरी के साथ जाना है या हमने विंडोज़ की एपीआईज़ को यूज़ करना है। तो दोनों चीज़ों के अपने अपने एडवांटेजेस हैं, उन एडवांटेजेस को हम वे करें कि ये डिसाइड करेंगे क्या हमें स्ट्रेटजी यूज़ करनी चाहिए। ये हमारी फ़ाइल स्ट्रेटजीज़ हैं, फ़ाइल प्रोसेसिंग स्ट्रेटजीज़ हैं। जो फर्स्टली हम रन टाइम लाइब्रेरीज़ को डिस्कस करते हैं। रन टाइम लाइब्रेरीज़ के जो एडवांटेजेस हैं वो हमने प्रीवियसली भी थोड़े बहुत डिस्कस किए थे। एक एडवांटेज सबसे बड़ा उसका पोर्टेबिलिटी है कि आपका जो प्रोग्राम है वो पोर्टेबल होगा। आपने विंडोज़ के लिए बनाया है वो सिर्फ विंडोज़ के ऊपर नहीं चलेगा, कोई और दूसरे वेंडर्स के जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं उसके अंदर अगर सी की लाइब्रेरीज़ हैं, यही वाली स्टैंडर्ड लाइब्रेरीज़ हैं, तो उसके अंदर भी वो प्रोग्राम उसी तरीके से चलेगा। अब वो प्रोग्राम के अंदर हो सकता है कोई भी चेंज ना करनी पड़े अगर आपने स्टैंडर्ड लाइब्रेरीज़ यूज़ की हैं सी की रन टाइम स्टैंडर्ड लाइब्रेरीज़। दूसरा आ, ये फंक्शन जो है काफ़ी कन्वीनियंट है। इसके अंदर लाइंस यानी कि स्ट्रिंग्स के लेवल पे या लाइंस के लेवल पे या करेक्टर के लेवल पे अगर आपने प्रोसेसिंग करनी हो तो वो काफ़ी आसान है। जबकि विंडोज़ के अंदर स्ट्रिंग्स वगैरह उसकी कई कॉम्प्लिकेटेड सी स्ट्रिंग्स की टाइप्स हैं कि कौन सी स्ट्रिंग यूज़ करनी है और किस तरह से उसको प्रोसेस करना है, तो स्ट्रिंग्स को हैंडल करना थोड़ा डिफ़िकल्ट है ऑफ कोर्स विंडोज़ के अंदर, लेकिन रन टाइम लाइब्रेरीज यूज़ करते हुए आप स्ट्रिंग्स को रेडिली हैंडल कर सकते हैं। तो ये एक एडेड एडवांटेज मिलता है आपको रन टाइम लाइब्रेरीज़ का। Run time libraries are easy to program. क्यों ईजी टू प्रोग्राम? क्योंकि हायर लेवल के ऊपर है, ऑफ कोर्स वो ईजी होंगी प्रोग्राम करने के लिए। और इनको जेनेरिक कॉल्स के अंदर भी ईज़िली कन्वर्ट किया जा सकता है, यानी कि ये कोई भी आपकी डेटा टाइप है उसके लिए ईज़िली ये अडाप्ट कर सकती हैं। ये इसके मेरिट्स हैं। लेकिन अगर आप हम सी की रन टाइम लाइब्रेरी यूज़ करते हैं तो उस केस के अंदर क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हम मिस करते हैं, क्या ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम नहीं कर पा सकते, तो उनको भी हम डिस्कस करते हैं, उसके क्या डीमेरिट्स हैं।
अगर आप उसकी जगह विंडोज़ एपीआई यूज़ करते हैं, ठीक है, तो हो सकता है आपके लिए प्रोग्रामिंग थोड़ी सी डिफ़िकल्ट हो जाए, लेकिन विंडोज़ लाइब्रेरी को यूज़ करने से आपको क्या एडवांटेज मिलता है? आपको फाइल्स के ये सारे एट्रीब्यूट्स एक्सेसिबल होते हैं। जो सी के रन टाइम लाइब्रेरी है, वो सिर्फ आपको फ्यू ऑफ द एट्रीब्यूट्स देती है। फॉर एग्जांपल, जिस तरह हमने देखा है कि थ्री टाइम स्टैम्प्स हैं, जो सी की लाइब्रेरी है वो हो सकता है आपको just one time stamp show करे कि जब वो फाइल क्रिएट हुई थी, जबकि अगर आप विंडोज़ एपीआई यूज़ करते हैं तो आपको ये थ्री टाइम स्टैम्प्स मिलती हैं कि एक्सेस भी कब हुई थी और लास्ट मॉडिफाई भी कब हुई थी। ये सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है विंडोज़ एपीआईज़ की मदद से। और भी जितने भी एट्रीब्यूट्स हमने डिस्कस किए हैं उनके अंदर कई ऐसे एट्रीब्यूट्स हैं जो आपको सी लाइब्रेरी के अंदर अवेलेबल नहीं है। बड़े प्रिमिटिव से एट्रीब्यूट्स जो हैं वो आपको सी रन टाइम लाइब्रेरीज़ के अंदर अवेलेबल हैं। और फिर ये जो सी की रन टाइम लाइब्रेरीज़ हैं ये इस तरीके से डिज़ाइन हुई हुई हैं, वो ये कंसिडर करती हैं उसके अंदर जो फाइल के अंदर ऑफसेट है वो 32 बिट का स्पेसिफाई उनमें किया जा सकता है, यानी कि एक फ़ाइल जो है that is limited by the size of 32 bit, यानी कि two raise to the power 32, 4 GB तक फ़ाइल का साइज़ हो सकता है, जबकि विंडोज़ के अंदर फ़ाइल का साइज़ बहुत बड़ा हो सकता है और आपके पास ऐसे वेरिएबल्स अवेलेबल हैं 64 बिट के जिनकी मदद से आप उसके अंदर फ़ाइल का साइज़ रख सकते हैं, ठीक है। और आपके पास एपीआईज भी अवेलेबल हैं जिस तरह एफ सीक आई सिक्सटी फोर, इसकी मदद से भी आप किसी भी एक स्पेसिफिक पॉइंट के ऊपर फ़ाइल पॉइंटर को ले जा सकते हैं। अगर आपने बहुत बड़ी फ़ाइल है और उसके अंदर सी लाइब्रेरी को यूज़ करते हुए फ़ाइल पॉइंटर की पोजीशन को चेंज करना है तो ये पॉसिबल नहीं होगा, उसके अंदर 32 बिट की लिमिटेशन है। इसके अलावा और कई एडवांस्ड फीचर्स भी हैं विंडोज़ के अंदर। विंडोज़ आपको पता है कि मल्टीटास्किंग सिस्टम है, जब वो मल्टीटास्किंग सिस्टम है तो उसको ऑफ कोर्स वो सपोर्ट करता है कंकरेंट प्रोसेसिंग को, थ्रेडिंग को सपोर्ट करता है और कई किस्म की डिफरेंट फाइल्स को भी सपोर्ट करता है, जिस तरह मेमोरी मैप्ड फाइल्स हैं, सिंक्रोनाइजेशन है उसको सपोर्ट करता है, फाइल लॉक्स को सपोर्ट करता है। तो ये सारे जो फीचर्स हैं ये आपको सी लाइब्रेरी के अंदर, रन टाइम लाइब्रेरी या स्टैंडर्ड लाइब्रेरीज़ के अंदर नहीं मिलेंगे। तो अगर इन सारे फीचर्स को आपको यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है, आपके प्रोग्राम के अंदर कोई ऐसी चीज़ है, कोई ऐसी फंक्शनैलिटी है जिसमें इन फैसिलिटीज़ की आपको ज़रूरत है, इन प्रिमिटिव्स की आपको ज़रूरत है, तो फिर आप विंडोज़ की एपीआई ही ऑफ कोर्स यूज़ करना चाहेंगे। इसके अलावा और भी कुछ स्ट्रेटजीज़ जो हैं अडॉप्ट की जा सकती हैं वाइल प्रोसेसिंग फाइल्स। अगर आपने जो प्रीवियसली कोड लिखी हुई है वो यूनिक्स के लिए कोड लिखी हुई है तो माइक्रोसॉफ्ट आपको कुछ लाइब्रेरीज़ प्रोवाइड करता है, जिन लाइब्रेरीज़ से आप यूनिक्स की कोड को पोर्ट कर सकते हैं फॉर विंडोज़। इसके अलावा और वो जो लाइब्रेरीज़ हैं वो आमतौर पे अंडरस्कोर के प्रीफिक्स के साथ स्टार्ट होती हैं। जिस तरह कुछ फंक्शन, जिस तरह हमने रीड का फंक्शन, राइट के फंक्शन अंडरस्कोर शुरू में लगता है उनके, तो वो वाले बेसिकली फंक्शंस यूनिक्स के अंदर भी यूज़ हो रहे हैं और वो उसको पोर्ट करके आप उसको विंडोज़ के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक ये स्ट्रेटजी भी हो सकती है। और जो लास्ट में स्ट्रेटजी हम डिस्कस करेंगे वो हाइब्रिड स्ट्रेटजी, हाइब्रिड स्ट्रेटजी भी हो सकती है। आप देखें आपकी प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, अगर आप समझते हैं आप वो रिक्वायरमेंट्स पूरी कर सकते हैं using C run time library, तो आप C run time library use करें। अगर उसके अंदर कोई एडवांस्ड रिक्वायरमेंट है जो कि रन टाइम लाइब्रेरी नहीं पूरी कर सकती, तो उस केस के अंदर ऑफ कोर्स आप विंडोज़ ए पी आईज़ का इस्तेमाल करेंगे।